नमस्कार मित्रों, डॉक्टर sanjeev bhanawat के इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। 1975 की 25-26 जून की रात्रि देश में तत्कालीन कांग्रेस सरकार, जिसका नेतृत्व कर रही थी श्रीमती indiragandhi, उनकी सलाह पर भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने देश में आंतरिक आपातकाल की घोषणा कर दी। उससे पूर्व हमारे देश में उन्नीस सौ बासठ में चीन के साथ हुए युद्ध और 1971 में पाकिस्तान के साथ हुए युद्ध के दौरान भी आपातकाल की घोषणा की गई थी। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में सरकार को यह अधिकार प्राप्त है कि वह देश की सुरक्षा के लिए उत्पन्न खतरे, युद्ध, बाहरी आक्रमण या आंतरिक गड़बड़ी या विद्रोह के आशंका के कारण देश में आपातकाल की घोषणा कर सकती है। इसी प्रावधान का उपयोग करते हुए 25-26 जून 1975 को प्रधानमंत्री श्रीमती indiragandhi ने देश में आपातकाल की घोषणा की। राष्ट्रपति श्री फखरुद्दीन अली अहमद के हस्ताक्षर के बाद रेडियो पर अपने राष्ट्रव्यापी प्रसारण में श्रीमती गांधी ने कहा, राष्ट्रपति जी ने देश में आपातकाल की घोषणा कर दी है, इससे आतंकित होने की कोई बात नहीं है। आपातकाल या इमरजेंसी जब लागू होती है तो समस्त नागरिक अधिकार निलंबित हो जाते हैं, मौलिक अधिकार निलंबित हो जाते हैं, प्रेस पर सेंसरशिप लागू कर दी जाती है। आपातकाल की घोषणा होते ही देश भर में विपक्षी नेताओं की धरपकड़ शुरू कर दी गई। सरकार के विरोध में किए जाने वाले प्रदर्शन, आंदोलन आदि प्रतिबंधित हो गए। समाचार पत्र पत्रिकाओं में कुछ भी प्रकाशन से पहले उसे सेंसर अधिकारियों से स्वीकृत कराना अनिवार्य घोषित कर दिया गया। यह आपातकाल की घोषणा की अपनी एक पृष्ठभूमि भी है। ऐसा कहते हैं प्रधानमंत्री ने आपातकाल की घोषणा के लगभग छह महीने पहले से यह तैयारी शुरू कर दी थी। तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती गांधी ने रायबरेली से चुनाव लड़ा था और उनके प्रतिद्वंद्वी थे राजनारायण। चुनावों में श्रीमती गांधी को भारी बहुमत से विजय प्राप्त हुई। इलाहाबाद हाईकोर्ट में राजनारायण ने एक रिट याचिका दायर की और गांधी पर यह आरोप लगाए कि उन्होंने चुनाव जीतने के लिए सत्ता का दुरुपयोग किया है। उन पर यह भी आरोप था कि उन्होंने गलत तरीके से मतदाताओं को प्रभावित करने का प्रयास किया है। ऐसी स्थिति में यह चुनाव रद्द किया जाए। इलाहाबाद हाईकोर्ट के तत्कालीन न्यायाधीश श्री जगमोहन सिन्हा ने श्रीमती गांधी को चुनाव जीतने के लिए सत्ता के दुरुपयोग का दोषी पाया। इसके अतिरिक्त उन्होंने यह भी कहा कि श्रीमती गांधी ने तय सीमा से अधिक खर्च चुनाव प्रचार में किया, मतदाताओं को प्रलोभन दिए और मतदाताओं को रिश्वत दी। ऐसी स्थिति में उनके इस चुनाव को रद्द करते हुए राजनारायण को विजयी घोषित किया गया। यह निर्णय आया 12 जून 1975 को। देश की राजनीति में तहलका मच गया था। यह भी कहा जाता है कि श्रीमती गांधी ने अपना त्याग पत्र तैयार कर लिया था, लेकिन उन्होंने हस्ताक्षर नहीं किए थे। उसी दौर में उन्हें यह सलाह दी गई या यह उनका निर्णय था कि देश में आपातकाल लागू कर दिया जाए और 25-26 जून 1975 को राष्ट्रपति को सलाह दी गई कि वे आपातकाल की घोषणा करें। आपातकाल की घोषणा होते ही धरपकड़ शुरू हो गई। अनेक राजनीतिज्ञों को तो गिरफ्तार किया ही गया, साथ ही MISA, maintenance of internal security act, आंतरिक सुरक्षा कानून के तहत अनेक वरिष्ठ नेताओं को गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया गया। आपातकाल के पूर्व श्री जयप्रकाश नारायण ने देश भर की यात्राएँ कर संपूर्ण क्रांति की अवधारणा हमारे सामने रखी थी और उनका प्रयास था देश के युवाओं को एक मंच पर लाकर के संपूर्ण क्रांति की तैयारी करना। ऐसी स्थिति में एक गंभीर संकट की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। जयप्रकाश नारायण ने जगह जगह रैलियां की और संपूर्ण क्रांति की अपनी उस योजना को स्पष्ट किया। एक तरह से पूरे देश में धरने प्रदर्शन शुरू हो गए थे। 1971 के चुनाव में श्रीमती गांधी को भारी बहुमत मिला था। 1971 में जैसा हम सभी जानते हैं कि पाकिस्तान को करारी शिकस्त दी थी उस लड़ाई में, और बांग्लादेश का उदय हुआ था। उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव में श्रीमती गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा लगाया। पाकिस्तान के उस युद्ध में विजय और गरीबी हटाओ के इस नारे के कारण श्रीमती गांधी को अपार बहुमत मिलता है और तीन सौ बावन सीटें जीतकर उन्होंने ऐतिहासिक विजय दर्ज की थी। लेकिन जिस तरह की परिस्थितियाँ आगे पनपी, उसने देश की उस राजनीतिक व्यवस्था को एक तरह से संकट में डाल दिया। इन परिस्थितियों में आपातकाल की घोषणा होते ही समाचार पत्रों पर सेंसरशिप लागू कर दी गई। इंडियन एक्सप्रेस ने अपना संपादकीय खाली छोड़ दिया। उसके बाद सरकारी दिशा निर्देश आते हैं कि आप संपादकीय खाली नहीं छोड़ेंगे, कुछ न कुछ लिखना ही पड़ेगा। संपादकीय खाली छोड़ने का प्रतीकार्थ था कि आज संपादक की कलम मौन है, हम कुछ नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि कुछ भी लिखेंगे तो वो सरकार से स्वीकृत कराना पड़ेगा, सेंसरशिप अधिकारियों की स्वीकृति आवश्यक है। यह एक प्रतीकात्मक विरोध था। अनेक पत्रकारों को जेल में डाल दिया गया, कई समाचार पत्रों को सरकारी विज्ञापन देना बंद कर दिया गया, कुछ विदेशी पत्रकारों को देश से बाहर निकाल दिया गया और उस समय जो चार संवाद समितियाँ थीं, Hindustan Samachar, Samachar Bharati, press trust of India और यूनाइटेड न्यूज़ ऑफ इंडिया, इन चारों का विलय कर समाचार नाम की एक नई संवाद समिति स्थापित की गई, जो पूरी तरह सरकार के नियंत्रण में थी। इस बीच श्रीमती गांधी ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी और वहाँ से उन्हें राहत मिलती है। आपातकाल के इस दौर में श्रीमती गांधी के पुत्र संजय गांधी बिना किसी संवैधानिक पद के बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो गए थे। तत्कालीन सूचना एवं प्रसारण मंत्री श्री विद्याचरण शुक्ल ने कड़ी सेंसरशिप को लागू करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ऐसा भी कहा जाता है कि जब श्री इंद्र कुमार गुजराल ने संजय गांधी के आदेशों को मानने से इनकार कर दिया, तब उन्हें कैबिनेट से बाहर कर दिया गया। कुछ विशेष फिल्मों और गायक कलाकारों के गीतों को भी आकाशवाणी पर प्रसारण से प्रतिबंधित कर दिया गया था। तो एक प्रकार से दमन का व्यापक चक्र चला और उनको उनके मौलिक अधिकारों से वंचित कर दिया गया। आपातकाल का वो दौर था जहाँ एक और राजनीतिक विरोधियों को जेलों में डाल दिया गया, नागरिक अधिकार निलंबित कर दिए गए। वहीं दूसरी ओर देश में एक नए तरह का माहौल पैदा हुआ। किसी प्रकार के धरने प्रदर्शन नहीं हो रहे थे और देश में सब कुछ ऊपरी दृष्टि से सहज चल रहा था। सरकारी कार्यालय समय पर खुल रहे थे, रेलें समय पर चल रही थी। एक प्रकार का अनुशासन आम जीवन में देखने को मिल रहा था, इसीलिए एक प्रमुख राजनेता ने इसे अनुशासन पर्व भी कहा था। लेकिन अंदर ही अंदर जिस तरह से सरकारी दमन चक्र चला, उससे जनता में असंतोष फैलता चला गया। संजय गांधी ने अपने पाँच सूत्रीय कार्यक्रम के तहत जबरन नसबंदी अभियान चलाया और हज़ारों लाखों लोगों की वहाँ नसबंदी कर दी गई। कई जगह अतिक्रमण के नाम पर बिल्डिंगें ढा दी गईं। उधर श्रीमती गांधी ने एक बीस सूत्री योजना शुरू की आर्थिक, सामाजिक विकास की दृष्टि से। इसी दौर में जब मार्च 1977 में चुनाव की घोषणा की गई, उसके बाद जनता का आक्रोश फूटता है लगभग तीन दशक में आज़ादी के बाद पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनती है। जनता पार्टी के श्री मोरारजी देसाई ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली और आपातकाल की स्थितियों की समीक्षा करने के लिए, आपातकाल में जो दमन चक्र चला था उसकी जाँच करने के लिए शाह कमीशन भी नियुक्त किया गया। परिस्थितियाँ बदलती हैं और फिर जनता पार्टी में पारस्परिक फूट के कारण मोरारजी भाई को अपना इस्तीफा देना पड़ता है और फिर मिसेस गांधी भारी बहुमत के साथ वापस सत्ता में आती हैं। कुल मिलाकर के 21 महीने का ये आपातकाल का दौर भारतीय इतिहास में, भारत के लोकतांत्रिक इतिहास में सदा याद रखा जाएगा किस प्रकार सरकारी मशीनरी ने आम आदमी के मौलिक अधिकारों को कुचलते हुए कठोर सेंसरशिप लागू की थी। मुझे लगता है कि जब इस प्रकार की तानाशाही प्रवृत्तियाँ पनपती हैं तो वो अंततः शासकों के लिए घातक होती है। एक समाचार पत्र या प्रेस का स्वतंत्र प्रवाह, विचारों की उन्मुक्त अभिव्यक्ति कहीं ना कहीं हमारे शासकों को, सरकारों को एक ऐसा फीडबैक देती हैं जिसके आधार पर वो अपने योजनाएँ हैं इनको भी रिव्यू कर सकते हैं, उनकी समीक्षा कर सकते हैं और व्यापक जनहित में, लोक कल्याण में अपनी विशेष भूमिका का निर्वाह कर सकते हैं। 1975 से हम वर्ष 2024 में प्रवेश कर गए हैं। लगभग पाँच दशक की यह यात्रा आज भी आपातकाल के उस दंश को कहीं याद दिलाती हैं और एक संदेश देती हैं समकालीन शासकों को कि जब जब इस देश में किसी ने तानाशाही की प्रवृत्ति पनपी है, अंततः इस देश के मतदाता ने उन्हें सही रास्ता भी दिखाया है। कालांतर में जनता पार्टी ने संविधान में संशोधन किया और आपातकाल की घोषणा का जो अधिकार है उसे सीमित किया। वर्तमान प्रावधानों के तहत अब आंतरिक विद्रोह के कारण आपातकाल तभी लगाया जा सकता है जब वह विद्रोह सशस्त्र हो। धरने, प्रदर्शन आदि को लेकर के आपातकाल लगाने की छूट अब सरकारों को नहीं है। केवल सशस्त्र विद्रोह की परिस्थिति में ही आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। हम उम्मीद करते हैं आपातकाल के इस पाँच दशक की यात्रा को देखते हुए कि आने वाले समय में भारत में लोकतांत्रिक मूल्य प्रतिस्थापित रहेंगे और हमारे शासक और मतदाता संवैधानिक मूल्यों के प्रति समर्पित रह करके इस देश के विकास के लिए समर्पित और प्रतिबद्ध रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामनाएँ। जय हिंद, जय भारत।